दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल में। दोस्तों, आज हमारी polity की सीरीज का 16 पार्ट है और आज हम इस वीडियो में संविधान के इंपॉर्टेंट आर्टिकल देखने वाले हैं। चलिए आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। इक्यासीवा क्वेश्चन है, भारत के संविधान के निम्नलिखित अनुच्छेदों में से किसके अनुसार प्रत्येक राज्य की कार्यपालिका शक्ति का इस प्रकार प्रयोग किया जाएगा जिससे कोई प्रतिकूल प्रभाव न पड़े? इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, अनुच्छेद दो सौ अट्ठावन। अगला क्वेश्चन है, भारत के संविधान के निम्नलिखित कौन से अनुच्छेद में उपबंध है कि चौदह वर्ष से कम उम्र के किसी बालक को किसी कारखाने या खान में काम करने के लिए नियोजित नहीं किया जाएगा या किसी अन्य परिसंकटमय नियोजन में नहीं लगाया जाएगा? इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, अनुच्छेद चौबीस, जो कि एक मौलिक अधिकार है। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान में समानता का अधिकार पांच अनुच्छेदों द्वारा प्रदान किया गया है, यह है। इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, अनुच्छेद चौदह से अनुच्छेद अट्ठारह। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के अनुच्छेद तीन सौ इकहत्तर अय्या के अंतर्गत देश के किस क्षेत्र को विशेष स्थिति प्रदान की गई है? इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, हैदराबाद और कर्नाटक। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत भारत सरकार का दायित्व है कि वह बाह्य आक्रमण एवं आंतरिक अशांति से राज्यों की रक्षा करे? इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, अनुच्छेद तीन सौ पचपन। अगला क्वेश्चन है, भारत के संविधान के अनुच्छेद तीन के अनुसार संसद विधि द्वारा, ऑप्शन देखते हैं, किसी भी देश पर आक्रमण की घोषणा कर सकेगी, तो यह ऑप्शन गलत है। किसी भी राज्य की सीमाओं में परिवर्तन कर सकेगी, यह ऑप्शन सही है। किसी भी राज्य का क्षेत्रफल बढ़ा सकेगी, तो यह ऑप्शन भी सही है। किसी भी राज्य के अंतर्गत स्वायत्त परिषद की स्थापना कर सकेगी, तो यह ऑप्शन भी गलत है। तो ऑप्शन दो और तीन सही है, तो ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर होगा, केवल दो और तीन। अगला क्वेश्चन है, भारत के संविधान का वह कौन सा अनुच्छेद है जिसमें भारत के नियंत्रक और महालेखा परीक्षक का उल्लेख है? इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, अनुच्छेद एक सौ अड़तालीस। अनुच्छेद एक सौ अड़तालीस में सीएजी का उल्लेख है, जिसे नियंत्रक और महालेखा परीक्षक कहते हैं। अगला क्वेश्चन है, भारत के प्रत्येक नागरिक का कर्तव्य होगा प्राकृतिक पर्यावरण का संरक्षण एवं सुधार। यह कथन भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में अनुच्छेद से संदर्भित है? इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, अनुच्छेद अड़तालीस ए में। अगला क्वेश्चन है, राज्य विधानसभाओं में आंग्ल भारतीय समुदाय के लिए प्रतिनिधित्व का प्रावधान भारत के संविधान के किस अनुच्छेद द्वारा किया गया है? इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, अनुच्छेद तीन सौ तैंतीस में। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद भारत की विदेश नीति से संबंधित है? इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी अनुच्छेद इक्यावन, यह भारत की विदेश नीति से संबंधित है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद का उपयोग अभी तक नहीं किया गया है? इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी अनुच्छेद 360। अनुच्छेद 360 में वित्तीय आपात है जो कि अब तक भारत में नहीं लगा है। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में नए राज्य के प्रवेश या स्थापना का प्रावधान किया गया है? इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी अनुच्छेद दो में। अगला क्वेश्चन देखते हैं, डॉक्टर अंबेडकर के अनुसार कौन सा अनुच्छेद भारतीय संविधान का सबसे महत्वपूर्ण अनुच्छेद है? इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी अनुच्छेद बत्तीस। बाबा साहेब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने अनुच्छेद बत्तीस को संविधान की आत्मा कहा है और सुप्रीम कोर्ट अनुच्छेद बत्तीस के तहत ही पांच प्रकार की रिट जारी करता है। अगला क्वेश्चन है, किसी राज्य में विधान परिषद की स्थापना और समाप्ति का प्रावधान है भारतीय संविधान के? इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी अनुच्छेद एक सौ उनहत्तर में। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में अनुसूचित जातियों और अनुसूचित जनजातियों के लिए आरक्षण का प्रावधान किया गया है? इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी अनुच्छेद तीन सौ पैंतीस में। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? ऑप्शन देखते हैं, तीन सौ इकहत्तर क्या अनुच्छेद यह नागालैंड राज्य से संबंधित है, तीन सौ इकहत्तर ख यह असम राज्य से संबंधित है, तीन सौ इकहत्तर ग यह आंध्र प्रदेश राज्य से संबंधित है, जबकि ऑप्शन नंबर सी तीन सौ इकहत्तर ग मेघालय राज्य से संबंधित नहीं है, तो ऑप्शन नंबर सी सुमेलित नहीं होगा। अगला क्वेश्चन है, नीति आयोग भारत के संविधान के किस अनुच्छेद के तहत संगठित किया गया है? इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी इनमें कोई नहीं। अगला क्वेश्चन है, भारत के संविधान का निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद समान नागरिक संहिता से संबंधित है? इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए अनुच्छेद चौवालीस, जो कि गोवा में लागू है। अगला क्वेश्चन है, संपूर्ण भारत के भूभाग में मुक्त रूप से आवागमन का अधिकार भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत मौलिक अधिकार है? इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए अनुच्छेद उन्नीस के अंतर्गत। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद सभी नागरिकों के लिए समान न्याय और मुफ्त कानूनी सहायता को प्रोत्साहित करता है? इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी अनुच्छेद उनतालीस ए। अगला क्वेश्चन है, भारत के संविधान का कौन सा अनुच्छेद भारत में एक नए राज्य के गठन के लिए दिया गया है? इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी अनुच्छेद तीन। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद धर्म, वंश, जाति, लिंग, जन्म स्थान के आधार पर भेदभाव पर रोक लगाता है? इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी अनुच्छेद पंद्रह। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में जनसंख्या के किसी समूह में बोली जाने वाली भाषा को लेकर विशेष प्रावधान किए गए हैं? इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, अनुच्छेद तीन सौ सैंतालीस में। अगला क्वेश्चन है, भारत के संविधान के निम्नलिखित अनुच्छेदों में से कौन सा अनुच्छेद धार्मिक स्वतंत्रता के अधिकार की गारंटी देता है? इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, अनुच्छेद 25 से 28। अगला क्वेश्चन है, संविधान का कौन सा अनुच्छेद भारत के नियंत्रक और महालेखा परीक्षक के कर्तव्य को निर्धारित करता है? इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, अनुच्छेद एक सौ उनचास। अगला क्वेश्चन है, भारत के संविधान के निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद के अधीन प्रत्येक वित्तीय वर्ष के लिए भारत सरकार की प्राकलित प्राप्तियों और व्ययों का एक विवरण संसद के समक्ष रखा जाता है? इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, अनुच्छेद 112। अगला क्वेश्चन देखते हैं, भारत के संविधान का कौन सा उपबंध यह व्यवस्था देता है कि भारत के राष्ट्रपति अपने पद की शक्तियों के प्रयोग के लिए भारत के किसी भी न्यायालय के प्रति जवाबदेह नहीं होंगे? इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, अनुच्छेद 361 के तहत। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा एक सही सुमेलित नहीं है? ऑप्शन देखते हैं, अनुच्छेद उनतालीस ए में समान न्याय एवं निःशुल्क विधिक सहायता, तो यह सही है। अनुच्छेद 40 में ग्राम पंचायतों का संगठन, यह भी सही है। अनुच्छेद 44 में समान नागरिक संहिता, यह भी सही है। अनुच्छेद 48 न्यायपालिका का कार्यपालिका से पृथक्करण, तो यह ऑप्शन गलत है, यह अनुच्छेद 50 में दिया गया है, तो ऑप्शन नंबर डी सुमेलित नहीं है। अगला क्वेश्चन है, सूची एक को सूची दो के साथ सुमेलित कीजिए और सूचियों के नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। सूची एक में संविधान का अनुच्छेद दिया गया है, सूची दो में अंतर्वस्तु दी गई है। तो ऑप्शन देखते हैं, ऑप्शन देखते हैं अनुच्छेद चौवन में इसमें भारत के राष्ट्रपति का निर्वाचन दिया गया है और अनुच्छेद 75 में प्रधानमंत्री और मंत्रिपरिषद की नियुक्ति दी गई है। अनुच्छेद 155 में राज्य के राज्यपाल की नियुक्ति दी गई है और अनुच्छेद 164 में मुख्यमंत्री और मंत्रिपरिषद की नियुक्ति दी गई है। तो इसका सही आंसर होगा एक दो तीन चार। ऑप्शन देखते हैं, तो ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर होगा एक दो तीन चार। अगला क्वेश्चन देखते हैं, अगला क्वेश्चन है, सूची एक को सूची दो से सुमेलित कीजिए और सूचियों के नीचे दिए गए कूट से सही उत्तर चुनिए। सूची एक में संस्थान है, सूची दो में अनुच्छेद है। तो भारत का नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक, इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर तीन, अनुच्छेद 148। वित्त आयोग 280 में दिया गया है। प्रशासनिक अधिकरण यह अनुच्छेद 323 ए में दिया गया है। असम लोक सेवा आयोग यह अनुच्छेद 315 में दिया गया है। तो इसका सही आंसर होगा तीन दो चार एक। ऑप्शन देखते हैं, तीन दो चार एक, तो ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, सूची एक को सूची दो से सुमेलित कीजिए तथा सूची के नीचे दिए गए कूट से सही उत्तर का चयन कीजिए। सूची एक में अनुच्छेद दिए गए हैं और सूची दो में प्रावधान दिए गए हैं। तो ऑप्शन देखते हैं, अनुच्छेद इकसठ में राष्ट्रपति पर महाभियोग, अनुच्छेद सड़सठ ख में उपराष्ट्रपति को हटाना और अनुच्छेद चौरानवे में स्पीकर को हटाना और अनुच्छेद नब्बे में राज्यसभा के उपसभापति को हटाना। तो इसका सही आंसर होगा दो तीन चार एक। तो ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर होगा दो तीन चार एक। तो दोस्तों यह थी हमारी वीडियो। अगर आपको अच्छी लगी हो तो कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर आपको किसी भी क्वेश्चन में कोई डाउट हो तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। धन्यवाद।